Hello दोस्तों, जैसा कि हमने आपसे वादा किया था कि ग्रुप डी के जीके का पूरा रिवीजन हम आपको तीन सौ चार सौ, तीन सौ से चार सौ वीडियो बनाकर हम आपको पूरा जीके का रिवीजन ये आज पाँच दिन के अंदर करवा देंगे। और पूरा वीडियो यानी कि हर एक वीडियो जो है वो दस दस मिनट का रहेगा। तो हम इसमें लेक्चर नंबर दो स्टार्ट करते हैं। लेक्चर नंबर दो आप पूरा फुल पूरी तरह से देखिए, उसके बाद हम नेक्स्ट लेक्चर को आपको देते रहेंगे, ठीक है। लेक्चर वन आपने देखा है तो ठीक है, नहीं तो इसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में है या फिर आई बटन में मिल जाएगा, वहाँ से आप जा कर के देख सकते हो। क्योंकि इसका फ़ायदा होगा, पूरे लेक्चर आप देखेंगे तो उससे फ़ायदा होगा कि आपको सारी ये हिस्ट्री जो है वो सारी जानकारी जो है जीके की वो सारा कुछ आपको मिल जाएगा, ठीक है। और जो जो रिवीजन होगा पूरा रिवीजन होगा, ये नहीं कि जहाँ तहाँ से आपको रिवीजन होगा, ठीक है। तो पूरे जा कर के लेक्चर नंबर वन से आप देखिए और लेक्चर नंबर तीन सौ चार सौ जितने भी बन पाते हैं पाँच से दस दिन में, ठीक है, तो वो हम आपको पूरा लेक्चर पूरा करवाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पर ग्रुप डी के पूरे जीके का रिवीजन, ओके। तो क्वेश्चन नंबर एक है, भारत किस गोलार्ध में स्थित है? तो भारत जो है उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जनगणना की अवधि है तो प्रत्येक दस वर्ष में होती है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। भारत की कुल जनसंख्या एक एक सौ इक्कीस दशमलव जीरो आठ करोड़ दो हज़ार ग्यारह के अनुसार है, अब और ज़्यादा हो गया है, अभी उसका जनगणना नहीं हुई है, ठीक है। तो अभी हम यही आंसर मारेंगे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चार है, भारत की सबसे बड़ी जनजाति तो भील जनजाति है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर पाँच है, विश्व की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत जो है वो जनसंख्या भारत में निवास करती है? तो साढ़े सत्रह परसेंट जो है वो भारत में निवास करती है, ये दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार था, तो वो अब ज़्यादा हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर छः है, भारत का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो ये बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, तो ऑप्शन नंबर बी हम इसको ध्यान में रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, ठीक है। बत्तीस सतासी दो सौ तिरसठ, ठीक है, बत्तीस सतासी दो सौ तिरसठ इतना हमें याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सात है, भारत में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा तो हिंदी है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट करेंगे। भारत की कुल स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? तो पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर स्थलीय सीमा है, ठीक है, ये हमें ध्यान में रखना है। द्वीपों सहित भारत की कुल समुद्र तटीय रेखा की लंबाई वो पचहत्तर सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट करेंगे, पचहत्तर सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर, ओके। क्वेश्चन नंबर दस है, भारत की मुख्य भूमि से लगे समुद्र तटीय रेखा सीमा की लंबाई कितनी है? तो बहत्तर इकसठ सौ किलोमीटर, ठीक है, इकसठ सौ किलोमीटर जो है वो मुख्य भूमि से लगे समुद्र तटीय रेखा की लंबाई है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भारत का मानक समय साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा किससे होकर गुजरती है? तो वो नैनीताल, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट होगा, और नैनी से।
क्वेश्चन नंबर बारह है, पाकिस्तान एवं अफगानिस्तान के बीच कौन सी सीमा रेखा है? तो डूरंड रेखा जो है वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच सीमा रेखा का काम करती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तेरह, भारत में राज्यों की संख्या कितनी है? तो अट्ठाईस राज्य है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, अफगानिस्तान की सीमा से लगा एकमात्र केंद्र शासित राज्य कौन है? तो लद्दाख, ठीक है। यहाँ पर आपको ध्यान देने की बात यह है कि जो दो हज़ार ग्यारह के अनुसार था या पिछले आज से चार से पाँच साल में पहले जो एग्जाम हुआ था उसके अनुसार हम जीके आपको बता रहे हैं, ठीक है। तो जो कुछ चेंजिंग हुए हुए, हुए होंगे उसको आप ध्यान में देना है आपको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, भारत की जल क्षेत्र सीमा कहाँ तक फैली है? ठीक है, तो भारत की जल क्षेत्र सीमा जो है वो बारह समुद्री मील तक फैली हुई है, तो ऑप्शन नंबर बी हम करेक्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर सोलह है, कर्क रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो आठ राज्यों से होकर गुजरती है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट करेंगे। साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो पांच राज्यों से होकर गुजरती है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट करेंगे। नई दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? तो उन्नीस सौ इकतीस में है जो भारत की राजधानी बनी थी, ठीक है, उन्नीस सौ इकतीस करेक्ट करेंगे। बांग्लादेश से तीन तरफ से घिरा राज्य कौन है? तो बांग्लादेश से तीन तरफ से घिरा राज्य त्रिपुरा है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट करेंगे। आदम का पुल किसके मध्य स्थित है? तो भारत और श्रीलंका के बीच आदम का पुल स्थित है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट करेंगे। भारत के दक्षिणी बिंदु भूमध्य रेखा से कितनी दूरी पर स्थित है? ठीक है, तो आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट करेंगे। जनगणना किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो जनगणना अनुच्छेद दो सौ छियालीस में वर्णित है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट करेंगे। भारत में प्रथम जनगणना की शुरुआत लॉर्ड मेयो के शासनकाल में किस वर्ष हुई थी? तो अठारह सौ बहत्तर से शुरू हुई थी, याद रखना है, अठारह सौ बहत्तर से लॉर्ड मेयो जनगणना, इसी तरह से हमें याद रखना है। भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय स्थल सीमा बांग्लादेश के साथ है, तो ऑप्शन डी करेक्ट। भारत और श्रीलंका को अलग करती है, तो ए और बी यानी कि पाक जलडमरूमध्य और मन्नार की खाड़ी दोनों, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए और बी दोनों होगा। भारतीय उप महाद्वीप में कौन सम्मिलित नहीं है? तो श्रीलंका जो है भारतीय उपमहाद्वीप में नहीं है, नेपाल है, भूटान है और बांग्लादेश है, ठीक है, तो श्रीलंका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में नियमित जनगणना की शुरुआत अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में किसके शासनकाल में हुई थी? तो लॉर्ड रिपन के शासनकाल में, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, तीन बीघा कॉरिडोर किसको जोड़ता है? तो तीन बीघा कॉरिडोर है किसको जोड़ता है? तो तीन बीघा कॉरिडोर जो है वो भारत और बांग्लादेश को जोड़ती है, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट होगा। तीन बीघा, तीन बीघा कॉरिडोर, ठीक है, तो ये भारत और बांग्लादेश को जोड़ती है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, भारत की अक्षांशीय स्थिति क्या है? तो आठ डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश में है, ठीक है। तो भारत की अक्षांशीय यही है। उसके बाद दिल्ली किस वर्ष भारत की राजधानी बनी? तो उन्नीस सौ बारह में, ठीक है। और उसके बाद इकतीस है, जनगणना किस अनुसूची का विषय है? तो सातवीं अनुसूची का, ठीक है, सातवीं अनुसूची का जनगणना विषय है। भारत की देशांतरीय स्थिति तो अड़सठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर में है, ठीक है, तो अड़सठ सात से संतानवे पच्चीस। जनगणना का महाविभाजक वर्ष उन्नीस सौ इक्कीस को माना जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। भारत की कुल साक्षरता दर कितनी है? तो तिहत्तर परसेंट है माना भारत की कुल साक्षरता दर। विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है तो ग्यारह जुलाई को, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट करेंगे। जनसंख्या का अध्ययन कहलाता है डेमोग्राफी कहलाता है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट कर लेना है। भारत की जनसंख्या घनत्व प्रति वर्ग कितनी है? तो तीन सौ बिरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ओके। भारत एवं चीन के बीच की सीमा रेखा मैकमोहन रेखा कहलाती है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। भारत एवं पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा रेड क्लिफ कहलाती है, तो भारत पाकिस्तान वाला रेड क्लिफ हो गया। भारत की सबसे छोटी अंतर्राष्ट्रीय स्थल सीमा अफगानिस्तान के साथ है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट होगा, पीओके जो कि अभी पाकिस्तान के है, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, ठीक है। भारत का लिंगानुपात प्रति हजार पुरुष कितना है? तो नौ सौ तैंतालीस महिलाएं, ठीक है, एक हज़ार पुरुष पे नौ सौ तैंतालीस महिलाएं हैं। एक समुद्री मील बराबर कितनी होती है? तो one point eight five two kilometre एक समुद्री मील के बराबर होती है। तो ये थी लेक्चर नंबर दो, ठीक है। लेक्चर तीन या चार अगली उसी तरह से आते रहेंगे लेक्चर। आप पूरे लेक्चर को देखिए, अगर आप लेक्चर दो नहीं देखें या एक नहीं देखें तो आप लिंक से जाकर के देख लें, ठीक है। और इसी तरह से लेक्चर आते रहेंगे, आप पूरा लेक्चर जरूर देखिएगा।